अम्मा के दिल का चैन थी मैं बाबा की राज दुनारी थी मैं अपने घर की जन्नत में एक हूर थी शेहजादी थी क्यों क्यार के रिष्टे टोट गए मेरे बाबा मुझे से रोट गए मेरे बाबा मुझे से रोट गए मेरे उनकी बीच में ऐसी कोई बात नहीं है शायद हम दोनों को समझने के लिए थोड़े वक की ज़रुवत है हाँ हाँ मैंने कब रोका है जितना चाहे वक ले लो भले ही जवाद ने तुमें महज अलाद के लिए अपनाया हो लेकिन तुम भी तो बीवी ही होना उनकी प्लीज मेरे बारे में दादी को कुछ बन बताना मुझे क्या नहीं बताना था यही है कि मैं अपने घर में खुश नहीं हूँ अगर अब मुझे यही रहना है तमाम उमर यह लोग जैसे भी है इनहीं अपनाना है तुम अब बताना है तुम अब भी समझते हो कि मुनाज़ा की रगों में किसका खुन दोर रहा है पहले मुझे नहीं मालूम किसकी रगों में किसका खुन दोर रहा है कि इन जिस औरत ने उसको जनम दिया है उसमें कुछ तो अच्छाई होगी इसे मुनाज़ा जैसी नेक सीरत औरात हमें नसीब की उसे तुमारी शवकत चाहिए थी यह तुमने उससे च्छीन लिए तो इन चंद काखस के टुकड़ों का कोई मौल लिए उसके लिए मैं भी इस रिश्टे को मुनाज़ा के लिए मुनासिब नहीं समझती थी लेकि मैं कुछ नहीं कर सकी कुछ में नहीं लेखे बीजाग मुनाज़ा की शादी का फैसला मैंने नहीं किया था मैं तो खुद ये घर छोड़कर जा रहा था मुझे ये घर्ज नहीं है कि वो दुख में या सुख में तह रहकीकत मेरा रिश्टा उससे खत्म हो गया और ये बार बार आप मुनाज़ा का किस्सा मेरे सामने लेकर क्यों बैठ जाती है मुझे तकलीफ होती है मलिया की अच्छाई के बदले में उसे मुनज़ा जैसी बेटी मिली मेरी अच्छाई के बदले में मुझे क्या मिला मलिया अपने मुर्दा वजूद के साथ ना जाने कितने रास के साथ वो मटी में दफन है और मैं मैं जिन्दा लाश बनकर अपने सीने में कैई सवालात लेकर दर्बदर गुम रहा हूँ मैं पत्तर नहीं हूँ, मैं इनसान हूँ मुझे भी दर्द होता है जिसे अपनी जिन्दीगी से निकाल दिया तो निकाल दिया अब राह में कांटे उकते है अब पैरो में शीशे चुपते है ये कैसी सजा है कौन कहे क्या मेरी सजा है कौन कहे क्यों प्यार के रिष्टे तो निकाई क्यों प्यादे चाई अब राह में शीशे का प्यार के जिकाई अब प्यार और अब प्यार अब प्यार तुम मेरे बारे में इतना सोचती है और मैं तुम्हारे खाते जरा सी तकलिफ में उड़ा सकता है। वो घर जहां तुम्हें अपना बच्पन गुजारा रिष्टे चोड़े वो रिष्टे जिसन्दगी भर तुम्हारे सामने रहे शादे के बाद तुम्हें सब को भला दिया। प्लीज रूमत प्लीज ग्रूम्हें प्लीज़ा दिया तुम्हें तुम्हें सब्सक्राइब दुम्हें आच्पना तुम्हें सेया। गुड मार्निंग गुड मार्निंग खेरी है आज इतनी जल्दी आफिस जा रहे हूं जिए आफिस जाते वे बीजान से मिलता हुआ जाओंगा उन्हेंने मुनजा को लेकर बहुत टेंशन देती है गलती भी मेरी है मुझे बीजान को मुनजा के बारे में कुछ भी नहीं बताना चीए था बीजान की उमर के साथ उनकी अकल ने भी काम करना छोड़ दिया अरे भला कोई अपनों से जादे भी गैरों को अपनाते ये मुनजा तो बीजान के हवासों पर च्छा गई कि उन्हें अपनी सगी बेटी के साथ की हुई जयाती पर भी जरा मलाल नहीं है मामा आपको बीजान की जिस प्रॉपर्टी को लेकर मलाल है ना मुनजा ने उसकी तरफ देखा भी नहीं ये तुम क्या कह रहे हो जी बाबा मैं प्रॉपर्टी के पेपर्ज लेकर मुनजा के गड़ ग्यादूर गड़ उठा लेकिन मुनजा ने उसे रिसीब करने से मना कर दी इसके बाद भी अगर कोई मुनजा की नियत पर श्रक करे ये उसका अपना हैडिक है मैं तो पहले से जानता था वो बच्ची सोने की तरह घरी और हीरे की तरह अन्मोल है बस उसे गदर करने वाला जहुरी नहीं मिला इसमें भी उसका कोई न कोई मुफाद होगा प्रापर्टी के पेपर्स वापिस करके वो डबल गेम खेल रही है बीजान का दिलते हो पहले अपने मुठी में कर चुके है अब उसका अगला शिकार भाई जाने For God's sake मो ये सियासी ब्यान देना बंद कर दें आप पहले आपको बीजान की प्रापर्टी को लेकर रिशू था अब आप मुनज़ा की नियत पर शक्र करके उसे गलत साबित करना चारी है अब क्या साबित करना चारी है कि आपके इलावा यहां पर और कोई साही नहीं है आपका काम है मुनज़ा को बार बार गलत साबित करना अगर उसमें कोई अच्छाई है ना तो वो भी आपको नजर नहीं आएगी खुड़न बेटा नाश्ता करो अब अब क्या नाश्ता करूँ मैं चलता असलाम लेकूर अच्छा मैं आफिस जा रहा हूँ इसमें पहली दपा तुमें एतनी देर से दफ्तर जाते देख रही हूँ खैरियत तो है हाँ वो अनिज़ा अपनी दादी को मिस कर रही थी तुमेंने सोचा के आफिस जाते वाग उससे घर छोड़ दो चल मेरी बात कासर तो हूँ असलाम कौनसी बात हमने है कोई नहीं हच्छा सुनो जब तुम उसको दादी के खर उसकी छोड़ने जाओ तुमें कि दादी से ज़रा प्यार मुहबब से मिलना और अगर वो तुमें किसी जायदाब बगारा की या किसी ऐसे चीज़ों की वाफर करें तो इनकार मत करना हाथ बढ़ा के ले लिना मुनाज़ा ने भी कल इसी बात पड़ाट खाई मसे तो तो इसलिए वा मायूस थे अमी हमारे पास अल्ला का दिया सब कुछ है किछी से कमी है अग कल तक आपके डिमार्ट से बच्चे की थी जायदार कहां से बिश में आ गई जफार ये रुप्या पैसा बंगला गाड़ी ये सब कुछ मैं कबर में तो नहीं लेके जाने वाली तुम्हारी खातिर कर रही है तुम्हारी आने वाली नस्टों के लिए कर रही है तुम्हारा भला चा रही है मैं जानता हूँ ये सब कुछ आप मेरी भले के लिए कर रही है मेरी भले के लिए आपने मेरी दूस्री जाली करा दी बातो बातो में मां को ताना मत दो मर जाओंगी न Ontario तो य्यात करोगे अल्ला ना कर रहा म दूंअ आ प्रॉम्ही आपको इसे बातें कर रही हैं मुरवत में आखके आ अब मुझे यह बताने की कोशिश मत करो के تم मेरा कितना ख्याल करते मेरी कितनी परभा करते एक बात बताओ, मुनज़त से शादी हुए कितने अर्सा हुए, एक दिन भी तुमने उसे सही वक्त दिया है, टाइम दे सके उसे पूरा, बताने तुम्हारी उलाद की खुशी देख भी पाऊंगी के नहीं, इस से पहले के खांदान वाले बाते बनाए, तुम होश के ना करो कुछ, अच्छा मीन जा रहो, अल्ला हाफिस हमे, ला हाफिस, तौबा है भई, उसको दूद पीते बच्चे बन गए जिनको कुछ समझ ही नहीं है, क्या पढ़ रहे थे कुछ याद, लड़की तुम्हारा दमाग तो नहीं चल गया, घर आई दॉलत को को इस तरह से ठुक रहता है, हत कर दी तुमने भी, पता नहीं, क्या दिमाग है तुम्हारा क्या सोचती हूँ, अरे तुम अपने बारे में ना सोचो, बच्चों के बारे में सोचो, कल को बच्ची होंगे फैमली बनेगे और तुमने हमें क्या समझा, हमने हत्ते हैं क्या तुमारे जादात को खफजा कर लेंगे? अमी, आप समझ नहीं है, हाँ, समझ तो मैं नहीं नहीं हूँ, क्योंकि एक तुम ही जो अकल मन हमारे घर में आ गए, अपने बारे में नहीं, आने वाले वक्त के बारे में सोचो, और याद रखना, यही तुम्हारा घर है, इसी घर के बारे में अब तुमें सोचना है, प्रेंग कर दोड़ा हैं वापी प्रेंग कर दोड़ा है यह इसे कोई बात यह है वो मझे शाम को पिक कर लेंगे तो क्या आप इसले उडास हैं? नहीं तो भापी आप इसना गन्फ्यूस क्यों हो रही है चितना यह घर माय भापी का है उतना ही आप का है वैसे कितनी अफसोस की बात है शेरोज हमारी घर आया और आपने उसे कब चाय का भी नहीं पूछा कितना बुरा लगा होगा उसे नहीं हुआ ऐसा नहीं है मैं तो उसकी बेस्ट फ्रेंड हूँ पच्पंस उसे बहुत अच्छी तरीके से जाती हूँ अच्छा जब मेरतन चाय पना कर लाई तो चला क्यों क्या वो दरहसल मुझे और जवाद को दिनर के लिए इन्वाइट कर रहा था और तुम्हें तो बता है जवाद किता विजी रहते मैंने दिनर के लिए मना कर दिया और वो बस अराज होके चला क्या बस इतनी सी बात भावी आपने माय भावी को देखा है भावी पिक किस तरह रोब रखती है और एक आप है आप तो भावी से ऐसे कत्राती है जैसे वापको घा जाएंगे आपने भावी से पूछा भी नहीं और शेरुस को मना कर दिया फिर तो उसका नाराज होना बनता है न वो भावी आपके पास शेरुस का नंबर तो होगा न हाँ पर क्यों मैं भी कितनी पागर हूँ आपके पास से यहोगा तो किसके पास होगा वो मुझे इसका नंबर चाहिए था क्यों क्यों बीबी जी आप मुझे गुस्से में लग रही है मैं ऐसा करती हूँ बाद में आती है पैरों को जुमबिश भी दी न तूंगे काट दूंगी समझाई नमक हराम तुझे शरम नाई बेरी बाले बाबा का कहके कर मुझे बेवकूब बनाती रही मुझे से पैसे याँ चटकी मेरे दुश्मनों की मदद करती रही बेश शरम डूंग मर जाके कही सोच के घोड़ी दोड़ाने से कोई फायदा नहीं है भू बेगम जो आज तक इस गर में नहीं हुआ वो अब हो रहा है चोटे सहाप आज तक आफिस देड़ से नहीं गए लेकिन आज देखेँ ऐसा तो नहीं के मेके छोड़ने के बहाने वो छोटी दुलन को कही गुमाने ले जा रहे है आप से जवाद हो हमें, बात तो एक ही है, आप इन चिकली चुपड़ी बातों में आखे साहब जी पर भरोसा मत्तर बोथ हुगा, इचो खावन दोते हैं न, ये इन ही बातों को अपना हतियार बनाते हैं, हाँ तुम्हें कुछ अरसा पहले मैंने एक काम के लिए पैसे दिये थे, क्या बना उस काम का, जवाद पहले से ज़्यादा उसके आगे पीछे मंडला रहे है, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम पैसे मुझ से ले रही हो और काम खाला मीका कर रही हूँ, हाँ, तौबह करे बहु बेगम आप ही के काम में लगी हूँ, बेरी वाले बाबा ने साथ दिन के पढ़न का कहा है, साथ दिन के बाद अगर छोटे सहाब आपके आगे पीछे ना गुमें ना, तो मेरा भी नाम शन्लू नहीं, हाँ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या आप अचुशन, अच्छे कुछ परेशान लग रहे हुआ नहीं नहीं तो मैं तुमसे काता मानज्जा कि अगर कोई बात हो कोई परेशानी हो तो तो मुसे शेयर कर सकते हैं तो मुसे तुम तो इतना ही कम भोलती हौ या मेरी वज़ा से ऐसा कुछ नहीं है मैं यह सोच रही थी कि दादी शायद घर पे हो या ना हूँ उन्होंने कहा था कि उनको जारत पर जाना है मेरी शादी के बाद जाद जादा वक्त वो महीं को जाना चाहती है यह तो वो चाने से पहले ही तो तुम से मिलकर जाएं के लिगा है यह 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 भी है वैसे मुरीज़ तुम अम्मी की बातों के लाँ दिल पर अप्लिया करो वैसे सखम जाज हैं लेकिन दिल की बहुत अच्छी है मैं जानती हूग आप पर रेशान मत हूँ जानती है याल्ला मैं जवाद को कैसे बताओं के वो घर मेरे लिए रुकसती के बाद नहीं रुकसती से पहले ही पराया हो गया था मैं बाबा को अपनी सूरत दखा कर तुखी नहीं करना चाहती अगर उस वोकर बाबा घर हुए तो यार तलत अक्सर तुम मेरे चेरे पर परिशानी डोड़ता है आज तेरा चेरा क्यों अदास है सर्मत की वज़े से सर्मत की वज़े से आज यार रहा तो उसने वज़्ट से पर अपनी शादी के तस्वेरे बेजी है वई से मुस्क्री म inqu 할ी ने तो उसमें परिशानी की क्या वात है यार उसमय कुछ सोच समझ ब किया हूँगा ना यार यही बत तो मैं तिरी बाभी को समझा genial समझा के थंग गया हु। इस बात को लेके ना भूख वो वो भादोधा नहुस्ता मुझे सुने रिया। बाभी को समझाओ बच्चों की खुशी में ही माभाप की खुशी होती है। एको ना ये कोई पल दो पल का साथ तो नहीं है, सारी जिन्दिकी का सवाल है क्या तो तो ठीक रहा है यार हम अपने बच्चों की खुशियों के लिए दू जी रहा है तो तो बताओ, उन्हें तो अपने गर में खुश तो है ना यार अपनी ख़बर नहीं है तो दूसरों की क्या ख़बर लगे ये बताओ, क्या प्योंदो कुछ भी मदाना है ताथी आप क्यों रो रही है मैं अपने घर में खुश हूँ जोटे दिला से मत दो मुझे मुझे शेलों ने सब कुछ बता दिया उन्हें मुझे क्यों पर आया करती है, बिटा इतनी बड़ी हो गई हो कि अपने दुख्मों से चुपा रही हूँ तादी मैं आपसे कुछ नहीं चुपा रही हूँ बिस इस घर को अपना बनाने की कोशिश कह रही हूँ और आपको कैसा लगेगा कर में छोटी सी बात पर मराज होकर घर आ जो यादे ममा क्या कियती थी कि शादी करना तो असान होता है लेकिन इस घर की जिन्नदारियों को समालना बहुत मुश्किल और हर घर के तोर तरीके और रसूल टिफरिंट होते हैं दादी और अगर वो मुझे मेरी खलती पर नहीं डाटती तो मुझे कैसे पता चलता कि मेरी खलती क्या थी पतानी शेरोज ने क्या देखा क्या समझा और आपको आके क्या बताया ऐसी कोई भी बात होती तो क्या जवाद मुझे घर आने देते खुट छोड़के गए हैं बूप उबार के बाहर के उचला गिया अंदर नहीं आया तादी आप क्यों टेंशन लेती है तरहसल मैंने ही उनसे नहीं पूच्छा अंदर आनी कि मुझे टरता कि कहीं बाबा घर पे नाओ तो माजी के बेटा तो माजी के बेटा तो मुझे अधार झाली दादी क्यों बेटी का दिल तोड़ दी के बाद क्यों बेटी को तो मुझे आपनी करम देजाना मुझा रीब को ब बीजी के कहार से बचाना है बीबी जी आप मुझे गुस्टे में लग रही हैं मैं ऐसा करती हूं बाद में आती है पैरों को जुंबिश भी दी न तो तांगे काट दूगी समझाई नमा खराम तुझे शरम ना आई बेरी वाले बाबा का कहके कर मुझे बेवकूब बनाती रही मुझे पैसे या चटके मेरे दुश्मनों की मदद करती रही बेश शरम डूमर जाके कही हाई लब बीबी जी अपने हातों से हमारा गला गोट दे आप पर ऐसा अलजाम न लगा है शन्नों पे हाँ मैंने तो अपने नमक का हक अदा किया है जी शन्नों को पैचानने में चूख गई है अगर मैं बहू बेगम को एत्मात में लेके उनका काम ना करती तो वो ये काम किसी और से करवा लेती वो तो एन मौके पे अपनी होश्यारी दिखा के मैंने उन्हें बेवकूब बना लिया पैसे तो लिए उनसे लेकिन काम सौ फीसद आपका कर रही हूं जी और आप है के शन्नों की इमानदारी पे शक कर रही है साथ दिन का अमल उनका नहीं आपका है जी ठीक है लेकि आइंदा याद रखना मुझे बेवकूब बनाने की कोशिश भी की न तो बहुत बुरा होगा तेरे साथ चल जा जाब के अपना काम कर जाए चोटे साथ आज तक आफिस देर से नहीं गए लेकिन आज देखे ऐसा तो नहीं कि मैंके छोड़ने के बहाने वो चोटी दुलन को कही गुमाने ले जा रहे हैं आप से कह दिया कि मैंके छोड़ने जा रहे हैं और क्या पता इसी बहाने लंबी सेर के लिए निकल जाएं मैंने सुनाया कि जादा हुसन भी इंसान को बरबाद करते ता है अब बरबाद जवाद हो यह हमें बात तो यह की है आप इन चिकली चुपड़ी बातों में आके सहाब जी पर भरोसा मत्तर बहुत हुगा यह जो खावंद होते हैं न यह इनी बातों को अपना हसियार बनाते हैं जवाद अगर सच मुझ मनज़ा को उसके घर छोड़कर आफिस गए है तो इस वक्त तुने आफिस में होना चाहिए नहीं नहीं अगर मैं जवाद के मुबाइल पर कॉल करूंगी तो वो बहाना बना कर कह देंगे कि आफिस में हैं मुझे उनके आफिस फोन करके पूछना चाहिए हलाव असलाम लेकूम जवाद साब से बात करवाईये मरी मैं सर तो इस वक्त मीटिंग में है अगर कोई मेंसेज है तो बता दें मैंको कहा दूँगी हलो जी सर मैं का घर से फोन था आप उनसे बात कर लीजे आप के सर नंबर बीजी करके नजाने कौन सी प्राइविट बात हैं चल रही है मैं तो जैसे बेवकूफ हूँ मैं भी पता चला के रहूंगी बीजान वो आंसा भी भी आई थी फुपु जी कहा है वो पहले तो वो बीजान की तबियत का मालूम कर रही थी जब मैंने बताया के बिटी आई हुई है तो वो बाहर से बाहर ही चली गई जब मैंने जब आई है असलाम आले कुम बीजी आले कुम सलाम मैंने सुने है बीजान की देबे ठीक नहीं है जी सुबा तो उनकी तबिया बहुत ही खराब थी लेकिन जब से मुनज़ा बिटी आई है न वो खुशबी है और बहुत अशाच बशाच है मुनज़ा आई है जी हाँ जब आद्मियों उन्हें सुबा ही छोड़ कर गए ठीक है मैं चलती हूँ वो आप अंदर नहीं आएगी आई तो थी मैं बीजान के खेरियत पता करने लेकिन अब जब मुनज़ा यहाई भी है तो मेरी क्या जरूरत है चलती है हुआ है हुआ है है शरूर्स कासे हो अब सुनारा हो मैं पैचाना नहीं अरे इतनी जल्दी भूल गए मुनज़ा भाबे की सिस्टर इन लौग सुरी मैं पैचाना नहीं और मुझे देखो पहली मुरकास से तुम्हें भूली नहीं मैं समझा नहीं भई मुझे कभी मिलोगे तो मुझे समझोगे ना तुम जैसे इतना हैंडसम नौजवान इतना मिचूर कैसे समझ नहीं आता कहीं प्यार में चोड तो नहीं खाई तुमने तो फिर एक पैसला मेरा भी सुन लो तुम जब तक मैं जिन्दा हूं तुम किसी और की हो जो जो यह नहीं हो सकता चोड़ो चोड़ो मुझे यह क्या पागलपन है कभी तो मैं इसी पागलपन से महबत हुआ करती थे मुनासान पर अब हालात बतल चुकें मगर मेरा प्यार तो नहीं बतला ना देखो मुनासान यह जोड़ देगे हम यह मुल्क छोड़ देंगे यह प्रषा अधोड़ाशी भूदे कपरें तो मुझे पता है मैं यह दुवारा तोड़ाशा, ठight獁 मुझे एक मुकर देदू यह दूँ मेरा प्यार जीत लमब करना प्लीज मुझे एक मुकर दे दू यह मुंकर देंगे यह जोड़त। मुझे बाबा से बहुत महभबत है मैं उन कोई तक्रीफ नहीं दिय सकते हेलो, कहा खो गए? तुम्हें बातो बातों में ने तुम्हारे दिल की बातों नहीं पकड़ ली? नहीं, इट सो के, मुझे किस लिए फोन किया है? ये सवाल कुछ आउक्वर्ट से नहीं है? मुझे लड़कियों से बात करने का कुछ खास एक्सपिरियंस नहीं है कोई बात नहीं, मैं हूना, मैं सिखा दूंगे जी? सुनहरा, सुनहरा नाम है मेरा वैसे तुम मुझे मेरे नाम से कहने पकारते हुआ बिलकल मुनज़ा बाबी की दारा हो तुम भी रिजर्व, एंटी सोशल मुनज़ा कैसी है? ये बात तुमें पता होनी चाहिए ना, वैसे भी आज वो अपने घर गए मी है मेरी बात नहीं हुई, मुझे पता नहीं है क्यों? मुझे तो लगा कि मुनज़ा बाबी ने तुमें फूल करके बता दिया होगा आखिर तुम उनकी बेस्ट्रेंड हो क्या ये भी मुनज़ा नहीं बताया आपको? जितना बता दिया है, आई तिंक उतना काफी है वैसे, मैं तुमसे मिलकर तुम्हे जानना चाहती हूँ देखें, क्या करेंगे आप मुझे मिलके? मैंगे नहीं बोरिंचान हूँ दो मिनिट में लोग बेजार हो जाते हैं मुझे मिलके और अगर मैं दो घंटे में भी तुमसे बेजार ना हुई तो बदले में मुझे क्या मिलेगा? मैं बाद में बात करता हूँ अपसे बहुत गलत बात है दादी करीम बाबा बता रहे थे कि आपने खाना पीना सबको छोड़ दिया मेरे फिकर में ऐसा तो नहीं हो सकता ना आप बाबा की परिशानियों और बढ़ा रही हैं अगर अगर आप अपना ख्याल नहीं रखेंगी तो बाबा का ख्याल कौन रखेंगा? बिटा बहले तुम अपने घर की हो गई हो लेकिर मैं तुम्हें भूल तो नहीं सकती ना तुम कैसी हो? किस हाल में हो? इसकी फिकर मैं नहीं करूँ गई तो और कौन करे? बगर ये याद रखेगा कि आपकी सिहरत से जादा मुझे कुछ और चीज अजीज नहीं है और वैसे भी जवाद बहुत अच्छे है मेरा बहुत ख्याल रखते है मेरे खाने पीने का, उठने बैठने का, आने जाने का, सब का और माया आपी वो तो मुझे सिर्फ बेहनों की तरह ट्रीट करती है मैं बहुत खोश हूँ क्या इसके बाद भी आपको मेरी फिकर करने की कोई जरूरत है? शुकर रखादा बीजान शेजे ठांकी करें बाबा बीजान वो आनसा भी भी आई थी फुपो? जी कहा है वो? पहले तो वो बीजान की तबियत का मालूम कर रही थी जब मैंने बताया के बिटी आई हुई है तो वो बाहर से बाहर ही चली गई अच्छा तुम जो ठीक है तुम अपना दिल छुटा ना कर, बश्रत की में बाहरी मैं ठीक हूँ चली, जूस पिया अलो, ताम को ममी अमीर जवाद फोन नहीं उठा रहे थे मेरा उन्होंने मुझे पिक करना था अफिसे वाप सुनो, अभी तकाय ने अप, परिशान मत हो, मैं उसे कह देती हूँ तुम ही ले जाएगा आके जे, थैंक यू जवाद, क्या मसका है तुम्हारे साथ, तु अभी तक मुनज़ा को लेने नहीं गए, वह तुम्हारा अंतिजार कर रही है हद कर दो, जा जाकर जल्दी से लेकर आँ से ओके जाएगा जाएगा, जाएगागा जाएगा रहागा आके जाएगा तरदान, पुछ को समभा लो, इतना गुसा मत करो, मुनीज़ा से मैं बात करती हूँ तुम्हें क्या लगता है, कि मुझे इस पर गुसा है, अरे मुझे अपने आप पर गुसा है, कि मैं अपने बेटी के जजबात को नहीं समझ सखा बाबा? मत कहो बाबा, अच्छा बाबा नहीं हूँ मैं जो अपनी बेटी को जानने और समझने का दावा करता रहा वो सब धोका था बाबा प्लीज, ऐसा मत कहे अम सॉरी बेटा मैं हमेशा अपनी पसंद को तुम्हारी पसंद समझता रहा शायद तुम इसलिए अपनी पसंद को समझ ने पाई तुमने मेरे लिए, मेरी खुशी के लिए इतना बड़ा कदम उठाने की कोशिश फैजान मुनिज़ा की समझ भी कोई समझ है आप उसके लिए जादा अच्छा सोच सकते है समझाना ही है तो अन्सा को समझाए वरना हमारी दोस्ती भी खतम हो चाएगी और आपकी जबान भी चली चाएगी उनाजस है मेरा रिष्टा सूलों से बहुत उपर है मलिया साब जी आप जल्दी गर आजाईए पता नहीं बहु बेगम को क्या हो गिया है वो बेहोश हो गई है ना ही बीबी जी गर पे और ना ही सुनेरा बाजी आप जल्दी आजाईए अच्छा तुम माया को समा लो मैं भी पहुच रहा हूं कि अरे पीजान आपके तब यह ठीक लग रही है मैं तो खामुखाद जल्दी में मेटिंग अंसरतर क्या हूं जिसकी वज़न से तब बिगड़ी थी ना उसी नाग संबाल लिया क्या मतला अच्छा करो तुम कपड़े बदर लो मैं तुमा लिए करेंगे चाय बिच्वातियों करेंगे आप तुमारी लिए भी तुमने जवाद को फोन कर लिया बात कर ली जी तादी वो आते ही होंगे मैं तुम्हे इस खर में भी रोख सकती हुआ है क्या हो गया तादी आपको जब मुझसे मिलना मेरे घर आजाय करें कितना दूर मेरा घर अब बच्चा अब बिबी जी एग्र अब अब बीबी जी आजाये और गाली तुम्हे लाष्टा झाया खरा सुल्दी गर आजाये पता नहीं बहु बेगं को क्या हो गया है वो बेहोश हो गई है ना ही बीबी जी गर पे हो ना ही सुनेरा बाजी मुझे पाने की अमीद से मत देखुश अरोज मैं शादी शुदा हूँ हम इसे बूल सकता हूं तुम्हारे निकाब में एक गवाब में भी था जवाद में अपने हाथों से मेरे लिए सूप बनाया है बहुत यमीने लो तुम भी टेस्ट करो नहीं वो ओ समझ गई कुछ लोग जूटा खाने से कत्राते हैं तो मैं नहीं पीना तो मत पियो वैसे भी जूटा तो तुम्हारी किसमत में लिखा जा चुका है अरे पीजान आपके तब यह ठीक लग रही है मैं तो खामुखाद जल्दी में मीटिंग के अन्सर करका हूँ जिसकी वज़े से तब बिगड़ी थी ना उसी नागर संभाल लिया क्या मतला ऐसा करो तुम कपड़े बदर लो मैं तुमा लिए चाय बचवातियों करेंगा ठीक है किटा ये वक्त बहुत सख्त है मेरी लिए भी और शाय तुमारी लिए भी तुमने जवात को फोन कर लिया बात कर लिया जी तादी वो आते ही होंगे मैं तुम्हे इस खर में भी रोख सकती क्या हो गया दादी आपको जब मुझसे मिलना हो मेरे घर आ जाय करें कितना दूर है मेरा घर मेरा बच्चा क्या हो गया है अजिस पता नहीं बहु बेगम को क्या हो गया वो बहोश हो गया ना ही बीबी जी गर पे और ना ही सुनेरा बाजी आप जल्दी आ जाएए अच्छा तुम माया को समारा हो मैं भी पाँच रहा हूं बस पाँच रहा हूं मैं भी अच्छा मुझे फैसे पाने की अमीद से मत देखुष अरोज मैं शादी शुदा हूँ कैसे बूल सकता हूँ तुम्हारे निकाव में गवाब में भी था गवाब में अपने हातों से मेरे लिए सूप बनाया है बहुत है अमीनी लो तुम भी टेस्ट करो नहीं वो समझ गई कुछ लोग जूटा खाने से कतर आते हैं तुम्हें नहीं पीना तो मत पीओ वैसे भी जूटा तो तुम्हारी किसमत में लिखा जा चुका है